Hello everyone, welcome to EXADEMY redefining EDUCATION. मेरा नाम है प्रभाष कुमार और हम आपको पढ़ा रहे हैं Complex Analysis। प्रीवियस लेक्चर में हम लोग, अ, कॉची इंटीग्रल फार्मूला का थ्योरम्स, कॉन्सेप्ट्स वगैरह सब कुछ सीखे थे। इस लेक्चर में हम लोग प्रैक्टिस सेशन करेंगे। मतलब मुझे पता है कि ये वाला जो टॉपिक है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी है बहुत लोगों के लिए, और अगर आप समझ जाते हो तो सबसे ज़्यादा आसान बन जाएगा। इसलिए ये वाला लेक्चर स्पेशली डेडिकेट किए हैं हम सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए। आपको एग्जाम्पल से आपको दोनों फॉर्मूला का यूज कहाँ कहाँ पे कौन कौन से प्रॉब्लम में कैसे करना है उसके लिए ये लेक्चर डेडिकेटेड है। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी फिर से अब मैं बता देता हूं कि आपका डिजिटल बोर्ड दे दिया है मैंने ऑर्डर, दो लाख छत्तीस हजार का टोटल कॉस्ट बैठा हुआ है। अभी तक पंचानवे हजार रुपए कलेक्ट हुए हैं टोटल, जो पहले सेविंग्स थी और सब मिला करके पंचानवे हजार है। तो लगभग आपको एक लाख से ज्यादा, मतलब अराउंड आपको डेढ़ लाख रुपए अरेंज करने हैं, क्योंकि ऑर्डर दे दिया है, ठीक है, एडवांस भी पेमेंट हो गया है, सात दिन में आकर के लगा देगा और पैसा <laughs> नहीं होगा तो आप समझ जाओ क्या कि सामान ऑर्डर दे दिया, पैसे नहीं है। तो प्लीज हमारी इज्जत बचा, बचा लें, आपके लिए ही किया है इतना, बेइज्जत आप <laughs> ना करें। मतलब आप लोग के लिए बेइज्जत मतलब होता ना, थोड़ा सा बेइज्जत हो जाऊंगा तो कैसा लगेगा, अरे तुम्हारे गुरु बेइज्जत हो जाएंगे, सहन कर पाओगे? मो-, मोदी जी के खिलाफ थोड़ा चीज सुन नहीं सकते हो और मेरे खिलाफ सुन लोगे, बर्दाश्त कर लोगे, ऐसा क्या होगा? अरे हम भी तो है ना, मेरे साथ भी तो रिश्ता बना हुआ है ना। तो प्लीज हाथ मजबूत करिए और कलेक्शन करिए, कम से कम डेढ़ लाख रुपए अरेंज करने हैं, प्लीज कर दीजिए जल्दी से। और चलिए स्टार्ट करते हैं। दो अलग-अलग फॉर्मूला, एक है कॉची इंटीग्रल थ्योरम है, एक है कॉची इंटीग्रल फॉर्मूला है। If f of z is analytic at every point within and on closed curve C, इस पे ध्यान देना थोड़ा, यहां पे दोनों बात हो रही है कि विदिन, विदिन मतलब अंदर, and on, on closed curve मतलब सर्कल या कर्व के ऊपर, ठीक है। कोई फंक्शन एफ ऑफ जेड अगर एनालिटिक है किसी भी कर्व के अंदर या फिर कर्व के ऊपर, तब उस केस में integration C f of Z D Z हो जाएगा जीरो, डायरेक्ट हो जाएगा जीरो। कॉची इंटीग्रल फॉर्मूला हम लोग सीखे कि एफ ऑफ ए अगर आपको निकालना है तो one by two pi I integration f of Z by Z minus A into f of D Z होता है। ये वाला फॉर्मूला आपको यूज नहीं लगेगा, इसको मॉडिफाइड वर्जन यहाँ पे आपको इंटीग्रेशन निकालना है, तो इसलिए integration C f of Z by Z minus A D Z, ये क्या हो जाएगा, टू पाई आई को इधर मल्टीप्लाई करो, तो ये वाला जो बादल में मैंने ये वाला फॉर्मूला बनाया है और इस बादल में जो फॉर्मूला बनाया है, यही दो फॉर्मूला आपको काम आएंगे, ठीक है। ये वाला आपको कब यूज करना है, use when no singular point, जब आपके सिंगुलर पॉइंट नहीं होंगे तब ये यूज करना है, और अगर कहीं कहीं सिंगुलर पॉइंट उस रीजन में दिख गए तब आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है। इसके पहले वाले लेक्चर में जो एक लास्ट प्रॉब्लम था जिसका आंसर मतलब जीरो आ गया था, मतलब ये वाला कॉची इंटीग्रल फार्मूला लगा करके जीरो आ गया था, उसमें मैंने आपको बताया था कि वो डायरेक्ट आप कॉची इंटीग्रल थ्योरम से उसको जीरो बोल सकते हो, तो वैसा जीरो इस थ्योरम से नहीं होगा, वो इस, इस फॉर्मूला से जीरो हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे आपका जो एनालिटिक पॉइंट था, मतलब सिंगुलर पॉइंट्स आपके अंदर में थे, ठीक है ना, तो इसीलिए ये वाला फॉर्मूला यूज होगा। तो इसी को क्लैरिटी मतलब कंफ्यूजन दूर करने के लिए स्पेशली ये लेक्चर बनाया जा रहा है, ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो और बाद में आप ना चिल्लाओ सर आपने क्या बता दिया। तो यहाँ पे बेसिकली हम लोग तीन प्रॉब्लम्स करते हैं और इसी से सब कुछ क्लियर हो जाएगा। मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम्स आपके ऐसे ही आते हैं, ठीक है, एग्जाम में। तो पहला देखिए, find integration C Z square plus seven D Z where C का जो वैल्यू है अलग अलग चीज दिया हुआ है। ये जो सी है ना, बहुत खतरनाक चीज है, ये कर्व ही डिसाइड करता है कि आपका इंटीग्रेशन का वैल्यू क्या है। ये अंदर में कुछ भी है उससे कोई लेना देना नहीं। अभी हम आपको दिखा देते हैं कि जेड स्क्वायर प्लस सेवन के लिए ही आपके सी आप चेंज करोगे तो आपका आंसर बदलेगा, सी आप चेंज करोगे तो आंसर आपका बदलेगा, और किसी किसी में तो आंसर आपका सेम भी हो सकता है। तो इसी को समझाने के लिए हम एक एक करके आपको बताते हैं। देखो, फाइंड इंटीग्रेशन सी सॉल्व कर रहे हैं हम। पहला क्वेश्चन है हमारे पास integration C Z square plus seven D Z, ये आपको सॉल्व करना है और आपको देखना है कि सी क्या है। तो सबसे पहले सी तो डिफाइन करो, सी क्या है। सी आपको बोल दिया C is a circle which is nothing but mod z is equal to one, ठीक है। तो आप क्या करिए, आप एक सर्कल बनाइए, ये क्या बताता है, एक सर्कल बताता है, ठीक है, यही होता है ना। अरे mod z is equal to one मतलब क्या, सेंटर है उसका जीरो, तो ये सेंटर है जीरो, रेडियस है वन, वन यूनिट का रेडियस बना करके एक सर्कल बन गया। अब सवाल उठता है कि इसमें आप फाइंड करिए सिंगुलर पॉइंट है या नहीं है। कोई सिंगुलर पॉइंट मिलेगा क्या? सिंगुलर पॉइंट का मतलब एक ऐसा पॉइंट जहाँ आपका फंक्शन एनालिटिक ना हो। तो क्या ये फंक्शन कभी भी एनालिटिक नहीं हो सकता है? नहीं, ये हर जगह एनालिटिक है। मतलब a function which is an analyte which is analytic throughout is called an entire function. तो ये एक तरह का एंटायर फंक्शन है, इसमें कोई सिंगुलैरिटी है ही नहीं। अब जब सिंगुलैरिटी ही नहीं है तब कौन सा फॉर्मूला थ्योरम लगाना है आपको? Cauchy integral theorem. क्यों? क्योंकि use when no singular point, तो इसके लिए कोई भी सिंगुलर पॉइंट है ही नहीं, हर जगह एनालिटिक है। तो चाहे आप कोई भी ग्राफ बना, कोई भी ग्राफ, कोई भी कर्व बना दीजिए, क्या हो जाएगा उसका आंसर? अब अगर आप इंटीग्रेट करते हो क्लोज्ड लूप में, इसके रेस्पेक्ट में, ये इसका सेंस तो आपको पता है पॉजिटिव होता है, ये आपका कर्व है सी, तो इसके अलोंग अगर आप इसको इंटीग्रेट करते हो तो उसका आंसर डायरेक्ट आप इसको बोल दोगे सर ये हो जाएगा जीरो।
बात आई समझ में? कॉची इंटीग्रल थ्योरम ये बोलता है कि कोई फंक्शन एफ ऑफ जेड अगर एनालिटिक होता है कर्व के अंदर या फिर कर्व के ऊपर, तो क्लोज्ड लूप पे अगर आप इंटीग्रेशन करते हो तो वो हो जाता है जीरो। तो जैसे ही ये कर्व मैंने बना लिया है, मुझे पता चल गया कि ये मेरा जोन है। अब आपका ये वाला फंक्शन तो आपको पता है हर जगह एनालिटिक है, तो जाहिर सी बात है अंदर भी एनालिटिक होगा, अंदर वाला पार्ट भी एनालिटिक होगा, और जो बाउंड्री मैंने खींचा है ये भी एनालिटिक होगा। अगर वैसी बात है तब इसका आंसर जीरो। आ गया बात समझ में? चलो अब दूसरा देखो, सेकेंड पार्ट देखते हैं हम लोग, नंबर टू, इसको देखते हैं। फंक्शन रहने दो, मेरे पास सेम है, z square plus seven d z, और ये जो कर्व है ये क्या है, C is mod z is equal to seven. ये भी एक बता रहा है कि एक सर्कल है जिसका सेंटर तो जीरो ही है, लेकिन रेडियस है आपका सेवन यूनिट्स। अरे कुछ भी बना दो, हमको तो पता है कि ये वाला फंक्शन एनालिटिक हर जगह है, मतलब ये इसके अंदर भी एनालिटिक है और इसके बाउंड्री के बाहर भी एनालिटिक है। अगर ऐसी बात है तो डायरेक्ट हम इसको बोल देंगे zero using Cauchy integral theorem. कितना आसान है। थर्ड देखिए, थर्ड में यही फंक्शन है, ये वाला चीज, इसको थोड़ा सा रीजन बनाते हैं। क्या बोला, seven minus sorry z minus seven pi, z minus seven pi is equal to two plus I. इसका थोड़ा बनाइए तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये भी एक सर्कल रिप्रेजेंट कर रहा है। इसको हम बोल सकते हैं कि इसको क्या हम ऐसे बोल सकते हैं, mod of z minus a is equal to r. Compare करो तो यहां पे बोलोगे सेंटर और कुछ नहीं, सेवन पाई इसका सेंटर हो गया और रेडियस बोले तो टू प्लस आई हो गया। अब आर्गेंट प्लेन में कहां दिखाओगे ये वाला चीज, आप जानते हो ये कितना सेवन पाई, पाई मतलब क्या होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन होता है, तो सेवन पाई का मतलब सेवन से मल्टीप्लाई, काट छाट, तो यहां पे इसका सेंटर कहां होना चाहिए, ट्वेंटी टू पे सेंटर होना चाहिए और radius two plus I units का इसका रेडियस होना चाहिए। तो आप इसमें कहीं पे इस तरह बना सकते हो, इसको प्लॉट कर सकते हो, ठीक है। तो कहीं पे भी प्लॉट करो, एनालिटिक तो हर जगह है, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आंसर हम यहां लिख दे रहे हैं, ये भी हो गया जीरो, इसका भी आंसर होगा जीरो, इसका भी आंसर होगा जीरो। फिर बोला अब कर्व ये जरूरी नहीं कि आपका हमेशा सर्कल बने, आपका कुछ भी बन सकता है, आपका स्क्वायर कुछ भी बन सकता है। तो एक स्क्वायर बनाते हैं जहां पे आपका प्लस माइनस वन कुछ इस तरह से, ये आपका प्लस वन, है ना, तो ये आपका प्लस वन है, ये प्लस वन है, माइनस वन है, और ये प्लस वन है और ये माइनस वन है। मतलब ये y is equal to plus one है, ये y is equal to minus one है, ये x is equal to plus one है और ये x is equal to minus one है। तो एक सर्कल बन गया। अब आपका फंक्शन अगर एनालिटिक हो इसके अंदर या फिर बाउंड्री पे, तो उसका जो आंसर आएगा वो आएगा जीरो। तो इस केस में भी हम क्या बोल सकते हैं, इसका भी आंसर आ गया है हमारा जीरो। बात आ गई समझ में? ठीक है, अब बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की तरफ। Find integration z square plus five z plus six by z minus three d z. ठीक है, इसको आपको इंटीग्रेट फाइंड करना है। तो इंटीग्रेशन फाइंड करने से सबसे पहले ये तरीका है कि सबसे पहले आप उसका सिंगुलैरिटी निकाल लीजिए। अगर सिंगुलैरिटी पॉइंट मिल जाती है आपको, तब हम लोग चलेंगे कॉची इंटीग्रल फॉर्मूला में, और अगर आपको कोई सिंगुलर पॉइंट नहीं मिला, नो सिंगुलर पॉइंट, तब डायरेक्ट आप कॉची इंटीग्रल, अ, थ्योरम लगा दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये वाला फंक्शन ऊपर वाला तो आपका एनालिटिक हर जगह है, लेकिन नीचे में डिनोमिनेटर में आपका फंक्शन एनालिटिक नहीं हो सकता। एनालिटिक होने का कंडीशंस बहुत सारे थे, सिंगल वैल्यूड होना चाहिए, कंटिन्यूअस होना चाहिए, डिफरेंशिएबल होना चाहिए। उससे भी महत्वपूर्ण जानकारी, उससे भी महत्वपूर्ण, अ, चीज क्या है कि फंक्शन आपका डिफाइंड होना चाहिए। अरे यहाँ पे z is equal to three पे फंक्शन डिफाइंड ही नहीं है तो काहे का एनालिटिक, वो तो क-, सिंगल वैल्यूड, कंटिन्यूअस, वो सब तो कुछ होगा ही नहीं। तो इसलिए फंक्शन तो डिफाइंड ही नहीं है। तो generally most of the cases में आपके प्रॉब्लम्स में डिनोमिनेटर इक्वल टू जीरो करने पे आपको सिंगुलर पॉइंट मिल जाता है, तो वही फोकस रहता है। ठीक है, तो यहाँ से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए integration C z square plus five z plus six divided by z minus three d z दिया है ना, तो सबसे पहले इसका सिंगुलैरिटी निकालो। सिंगुलैरिटी कैसे निकालते हैं? मोस्ट ऑफ द केसेस में डिनोमिनेटर को करना रहता है जीरो। तो यहाँ पे हमको पता चला z is equal to three पे एक पॉइंट मिला है जो कि एक सिंगुलर पॉइंट है। क्या मिल गया? Z is equal to three वाला पॉइंट एक सिंगुलर पॉइंट है। समझ में आया बात? अब इसको, ये वाला जो चीज है, इसको कहां पे इंटीग्रेट करना है? एक दो तीन चार, चार अलग-अलग जगह पे इंटीग्रेट करना है। तो इसमें हम पहला, पहला ये ये क्वेश्चन है मेरा, पहला पार्ट है कि आपको इसको इंटीग्रेट करना है mod z is equal to one. ये क्या रिप्रेजेंट करता है? ये रिप्रेजेंट करता है एक सर्कल जिसका सेंटर है ओरिजिन और रेडियस है वन यूनिट्स। सर्कल है जिसका सेंटर है ओरिजिन और रेडियस है वन यूनिट्स। तो यहाँ पे आपका तो वन होगा ही। ठीक है, अब सुन लो, आपको बोल दिया क्या कि ये जो सिंगुलर पॉइंट कहाँ है, z is equal to three पे। अरे z is equal to three कहाँ शो करोगे ये वाला पॉइंट, जरा बताओ तो। ये तो हमको पता है कि ये है आपका x और ये है y।
ये है x और ये है y। तो कैसे बताओगे z is equal to three? तो तुम बोलोगे ना सर इसको तो हम जीरो टाइम्स i तो लिख सकते हैं ना, मतलब ये x हो गया और ये y हो गया, तो थ्री कॉमा जीरो हो गया, समझा? तो यहाँ पे ये तो हो गया one comma zero, three comma zero कहीं यहाँ पे होगा तो ये मिल गया थ्री कॉमा जीरो। अब ये बताओ क्या ये सिंगुलर पॉइंट इस रीजन को अफेक्ट कर रहा है? नहीं कर रहा। आपको तो सिर्फ इस रीजन पे करना है, लेकिन हमको पता है कि ये वाला फंक्शन एनालिटिक तो है, सिर्फ थ्री कॉमा जीरो पे एनालिटिक नहीं है, तो इस उससे हमको क्या लेना देना, ये तो बाहर में है, छोड़ो उसको, हटाओ। तो इधर तो मेरा फंक्शन एनालिटिक है ना जी, अंदर में एनालिटिक है, इसके बाउंड्री तक पे एनालिटिक है। तो अगर फंक्शन आपका एनालिटिक हो तो हम उसको क्या बोल सकते हैं, डायरेक्ट इंटीग्रेशन करेंगे जीरो मिल जाएगा। तो बाय कॉचीज इंटीग्रल थ्योरम हम क्या बोल सकते हैं, ये वाला टर्म हो गया, ये जो आंसर आएगा जीरो आ जाएगा आंसर, समझा? बस यही चेक करना रहता है, सिंगुलर पॉइंट निकालो और टेस्ट करो कि फंक्शन आपका एनालिटिक है या नहीं है। पहला पार्ट हो गया। सेकेंड पार्ट देखिए, सेकेंड वाले पार्ट में मेन चीज तो आपका चेंज नहीं करने वाला, आपको singular point z is equal to three is the singular point, ये पता है आपको। सेकेंड वाले पार्ट में आपको एक सर्कल बनाना है जिसका रेडियस है टू यूनिट्स, तो ये आपका टू कॉमा जीरो और ये थ्री कॉमा जीरो। यहाँ पे भी सिंगुलर पॉइंट बाहर है, कुछ लेना देना नहीं, आपका फंक्शन तो आपका अंदर में भी एनालिटिक है और बाहर पेरिफेरी में भी एनालिटिक है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि ये फंक्शन अगर एनालिटिक है अंदर में तो फिर इसका इंटीग्रेशन का जो वैल्यू है वो भी यहाँ पे भी जीरो आ जाएगा यूजिंग कॉची इंटीग्रल थ्योरम। कुछ कैलकुलेट करना ही नहीं है, बस आपको टेस्ट करना है। देखो कितना मजेदार और आसान है। थर्ड पार्ट में आ जाओ। थर्ड पार्ट में बोला mod z is equal to three, तो इस केस में आप क्या करोगे, एक सर्कल बनाओगे जहां पे तीन यूनिट का रेडियस है और यहीं पे आपका सिंगुलर पॉइंट भी एग्जिस्ट कर रहा है। तो अब यहां पे खेल बदल जाएगा। यहां पे कोई सिंगुलर पॉइंट है क्या इस पर्टिकुलर सर्कल या रीजन में? हाँ है। अगर सिंगुलर पॉइंट है तब कौन सा फॉर्मूला पे जाना है हम लोग को, कॉचीज इंटीग्रल फॉर्मूला पे जाना है। तो इस वाले फॉर्मूला को हम लिख सकते हैं इंटीग्रेशन सी क्या हो जाएगा, z square plus five z plus six divided by z minus three d z. ये क्या बन जाता है, टू पाई आई रखो और एफ ऑफ ए, ए मतलब जो आपका जहां पे आपका एन माइनस ए, मतलब यहां पे क्या है, ए क्या है, ए क्या है, थ्री है, तो यहां पे लिख दोगे एफ ऑफ थ्री। अब सवाल उठता है सर, सर एफ ऑफ थ्री कैसे निकालें? जब, जब आप कंपेयर करेंगे तो न्यूमरेटर में एफ ऑफ जेड है ना, तो यहां से तो आपको दिख रहा है कि f of z is equal to z square plus five z plus six है। तो यहां से अगर हम बोले एफ ऑफ थ्री बताइए तो बोलेगा थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन, पांच तिया पंद्रह और प्लस छह, नौ छह पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तो ये बन गया थर्टी। तो ये कितना बन गया, ये बन गया आपका डायरेक्ट सिक्सटी पाई आई।
बुझली? आसान है तो ये 15 हो गया, सॉरी 30 हो गया, ये 30 इंटू टू सिक्सटी, सिक्सटी पाई आई, इसका हो गया आंसर। कौन सा पार्ट का, ये वाले पार्ट का, ठीक है। अब देखो फोर्थ वाले पार्ट में, चौथा वाला पार्ट है आपका mod z is equal to 4, मतलब एक ऐसा सर्कल जिसका आपका रेडियस है 4 यूनिट्स, तो यहाँ पे आपका बाउंड्री पे तो फोर कॉमा जीरो होगा ही। साथ ही साथ इसका सिंगुलर पॉइंट कहाँ है, 3, तो इसका सिंगुलर पॉइंट कहाँ चला आया, अंदर में कहीं होगा थ्री कॉमा जीरो। अब ये फंक्शन क्या एनालिटिक है? फंक्शन एनालिटिक है सब जगह except at this particular point. तो जब भी आपको सिंगुलर पॉइंट मिल जाए, जाना है आपको कॉची इंटीग्रल फॉर्मूला में, यहाँ पे आप फिर से वही कर सकते हो, integration C f of z मतलब z square plus five z plus six divided by z minus three d z कर दिया आपने, और इज इक्वल टू क्या कर दिया, two pi I, two pi I और इंटू एफ ऑफ फोर कर, एफ ऑफ क्या करना है 3, मतलब इसमें भी आपका 30 आएगा और 60 पाई आएगा, ठीक है। तो इसको आप नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग, मेरा फोन आया है। तो इसका आंसर आ जाएगा 60 पाई आई, ठीक है। उसके बाद कौन सा सॉल्व किए थे, mod of z is equal to 4। तो ये समझ में आया, ये समझ में आ गया था। बस आपको बेसिकली चेक करना रहता है कि आपका फंक्शन उस पर्टिकुलर कर्व या उस रीजन में आपका एनालिटिक है या नहीं है। थर्ड वाला पार्ट देखो, थर्ड में बोला integration C z e to the power of z by z minus I, और इसको आपको इंटीग्रेट करना है तीन अलग-अलग, अ, रीजन्स में। तो पहला में वो बना दीजिए mod z is equal to half, ये क्या बनाएगा, ये एक सर्कल होगा जिसका सेंटर होगा 0 पे, ऑरिजिन पे, और रेडियस होगा हाफ। और इसका आपको सिंगुलर पॉइंट निकालना है तो डिनोमिनेटर को 0, तो z minus I is equal to 0, z is equal to I। इसका मतलब क्या है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो ना, 0 प्लस 1 इंटू आई, बुझली। तो इसका x और y क्या होगा, x हो जाएगा 0, y हो जाएगा 1, मतलब 0 कॉमा 1। खोजो तो कहाँ है 0 कॉमा 1, 0 1, मतलब ये पर्टिकुलर, सॉरी ये तो हाफ है, ये तो आपका हाफ है, ये 0 और 1 आपका सिंगुलर पॉइंट है बाहर में, ठीक है। अब ये बताइए कि इस पर्टिकुलर कर्व पे या इसके अंदर क्या ये फंक्शन एनालिटिक है? हाँ है। इस वाले कर्व के ऊपर या इस वाले कर्व के अंदर ये फंक्शन एनालिटिक है। So if f of z is analytic at every point within and on the closed curve, ये क्लोज्ड कर्व है, सो इसके within and on the closed curve this function is एनालिटिक। ये एनालिटिक कहाँ नहीं है, ये इस पॉइंट पे एनालिटिक नहीं है, तो इससे क्या लेना देना है, ये बाहर में है, छोड़ दो उसको। तो जब भी ऐसा होता है तो इसका आंसर क्या होना चाहिए क्लोज लूप पे, जीरो। तो इसका आंसर हो जाएगा जीरो। ठीक है, तो इसका हम लिख देते हैं आंसर। इसका भी जीरो आया था, इसका जीरो आया था, इसका सिक्सटी पाई आई आया था, I S, और इसका भी सिक्सटी पाई आई आया था। ठीक है, ये हो गया पहला पार्ट। दूसरा पार्ट, आपको एक सर्कल बनाना है जिसमें mod z is equal to one है, तो आप जानते हो कि ये क्या बनेगा, एक ऐसा सर्कल जिसका सेंटर है ओरिजिन और रेडियस है वन यूनिट, तो ये इसको हम बोलते हैं जीरो कॉमा वन। और आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि सिंगुलर पॉइंट तो अरे इस सर्कल के पेरीफेरी पे ही है, तो सिंगुलर पॉइंट एग्जिस्ट कर गया। तब चलेंगे इस फॉर्मूला में। ये फॉर्मूला से हमको पता है कि closed integration sorry C z e to the power of z divided by z minus I d z, ये क्या होना चाहिए, two pi I times f of a होना चाहिए। कंपेयर करो तो ए क्या है, आई है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे एफ ऑफ आई। अब बोलोगे सर यहाँ पे एफ ऑफ जेड क्या है, ये है z e to the power of z है। एफ ऑफ आई निकाल लो तो बुआ एफ ऑफ आई क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा I e to the power of I. इसको पुट करिए यहाँ पे तो ये मिलेगा टू पाई आई और I e to the power of I. I dot I मतलब आई स्क्वायर, आई स्क्वायर मतलब माइनस वन, तो ये बन जाएगा आपका minus two pi e to the power of I. ये बन गया है इसका आंसर। क्लियर हो गया? ये था mod z is equal to one के लिए। अब mod z is equal to two बना लो तो देखो डायग्राम आप अलग अलग क्लियरली साफ सुथरा बनाओगे ना तो दिक्कत नहीं होगी। थर्ड में है आप mod z is equal to two, तो यहाँ पे आप जब बनाओगे तब ये होगा टू कॉमा जीरो, ये बन जाएगा, कौन सा बना रहा हूँ साल ये, अच्छा ठीक है, ये तो आपको सिखाया। Mod z is equal to one, तो ये mod z is equal to one, तो ये बन जाएगा जीरो कॉमा वन, ये वन कॉमा जीरो और ये माइनस वन कॉमा जीरो और ये जीरो कॉमा माइनस वन। अब आपका जो सिंगुलर पॉइंट है वो कहाँ पे लाई कर रहा है, इसी पर्टिकुलर पॉइंट पे लाई कर रहा है, तो सिंगुलैरिटी है, तो इसका मतलब क्या है, कहाँ पे जाना है, यहाँ पे जाना है, एफ ऑफ आई पे। ये वाला तो सॉल्व किया, अच्छा ठीक है, इसी का आंसर आया था ना, क्या आया था, माइनस जो भी है। अब mod z is equal to two, तो zero comma two, two comma zero बना लो, माइनस टू कॉमा जीरो कर दो, और जीरो कॉमा माइनस टू कर दो। आपका सिंगुलर पॉइंट कहाँ पे लाई कर रहा है? जीरो कॉमा वन पे, मतलब यहाँ पे। तो क्या सिंगुलर पॉइंट है अंदर में? हाँ है। तो फिर से कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे? वही फॉर्मूला लगाएंगे, integration C f of z मतलब z e to the power of z divided by z minus I d z is equal to two pi I into f of I होगा डायरेक्ट। और एफ ऑफ आई आप जानते हो, एफ ऑफ जेड है z e to the power of z, f of I क्या होगा? I e to the power of I. तो two pi I into I e to the power of I, I square minus one minus two pi e to the power of I. तो चाहे आपका mod z is equal to one हो, mod z is equal to two, answer आपका सेम आने वाला है। यही खूबसूरती होती है और यही थोड़ा मजा होता है कॉम्प्लेक्स के इंटीग्रेशन को सॉल्व करने में। बस ये दो चीजें हैं, इससे आपके बहुत सारे मैक्सिमम प्रॉब्लम्स आपके बन जाते हैं। और थोड़े कॉम्प्लिकेटेड या हायर लेवल प्रॉब्लम्स बनाने के लिए आपको पॉइजन इंटीग्रल और, अ, लेवोइली थ्योरम, लेवोल, अ, क्या नाम था, नाम भी भूल गया मैं, लोवीरिलियर, लो, लो, ऐसा कुछ था लास्ट में जो आपको पढ़ाया था, ठीक है। तो वो सारे थ्योरम्स का एप्लीकेशन हम लोग सीखेंगे कि, कि कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। I hope ये सिंपल प्रॉब्लम्स को आप इजीली आप हैंडल कर सकते हो। अब चलते हैं हम लोग थोड़ा सा अलग लेवल ऑफ प्रॉब्लम्स में। कुछ और questions. Integration C e to the power of z by z minus one z plus three whole square d z. यहाँ पे आपको थोड़ा सा अलग कॉन्सेप्ट मिलेगा, थोड़ा सा मजा आएगा आपको। अब देखो फंडामेंटल्स आपने सीखा, ये दोनों चीज अपने भेजे में घुसा लिया, एक इधर इधर। अब प्रॉब्लम से प्रॉब्लम सॉल्व करोगे ना तो मजा ही मजा है। इसको गौर से देखिए, गौर से देखिए इस शख्स को। सबसे पहले प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना होता है, आपको वो सर्कल या फिर कर्व या फिर क्लोज लूप बनाना होता है। तो यहाँ पे हमको पता है, पहला बना रहे हैं mod z is equal to three by two, ये बोला तो बना लो। ये और कुछ नहीं, एक सर्कल होगा जिसका सेंटर होगा ओरिजिन पे और रेडियस होगा थ्री बाई टू पे। तो ये है three by two comma zero. समझ में आया? ये अगर थ्री कॉमा टू थ्री है तो ये क्या लिखेंगे, minus three by two comma zero. इसको लिखेंगे हम लोग zero comma three by two, इसको लिखेंगे हम लोग zero comma minus three by two. समझ में आ गया? एक सर्कल है। अब आपको टेस्ट करना है कि इसका सिंगुलर पॉइंट क्या है। तो यहां से आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि इसको हमको क्या करना चाहिए, इसको हमको कर देना चाहिए डिनोमिनेटर के इक्वल, मतलब डिनोमिनेटर है ना, इसको कर देना चाहिए इक्वल टू जीरो। तो z minus one और z plus three का whole square is equal to zero कर दिया है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब सवाल उठता है कि इसको हम लोग क्या करें।
एक काम करते हैं, <clears throat> इसको जब आप इक्वल टू जीरो करेंगे तो यहाँ से क्या मिलेगा? आप बोलोगे sir z minus one is equal to zero आएगा, या फिर z plus three का whole square equal to zero आएगा। Z is equal to क्या आ गया? वन आ गया। यहाँ पे z is equal z plus three is equal to zero होगा और z is equal to minus three होगा। तो आपको दो पॉइंट्स मिल गए हैं। एक्चुअली यहाँ पे इसके दो रूट्स होंगे तो माइनस थ्री माइनस थ्री होगा। तो एक वन ले लेते हैं हम, तो इसको और क्या कर सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं ना जीरो टाइम्स आई, कोई दिक्कत है? इसको हम लिख सकते हैं जीरो टाइम्स आई। पॉइंट के टर्म्स में रिप्रेजेंट करना है तो क्या लिखेंगे, वन कॉमा जीरो। इसको क्या लिखेंगे, माइनस थ्री कॉमा जीरो। ये दोनों पॉइंट को आप प्लॉट करिए, इस दोनों पॉइंट को हम लोग यहाँ पे प्लॉट करेंगे। तो एक वन कॉमा जीरो कहाँ पे होगा, ये तो आपका थ्री बाय टू बोले तो वन पॉइंट फाइव है, तो वन वाला तो एक पॉइंट अंदर चला आया, ठीक है, वन कॉमा जीरो, तो ये सिंगुलर पॉइंट आपका अंदर में आ गया। एक है माइनस थ्री कॉमा जीरो, तो माइनस थ्री कॉमा जीरो कहीं बाहर में इस साइड होगा, तो इसको शो करते हैं माइनस थ्री कॉमा जीरो। अब सवाल उठता है कि यहाँ पे सर दो सिंगुलर पॉइंट है, एक तो इस पर्टिकुलर कर्व या रीजन जिस पे हमको इंटीग्रेशन सॉल्व करना है ना उसके अंदर लाई कर रहा है, और एक है बाहर लाई कर रहा है। तो जो बाहर गया सो जाने दो, उसको क्या लेना देना है, इसको फेंक दो बाहर। आपको इसको लेकर के चलना है, क्योंकि आप बोल सकते हो कि ये फंक्शन, ये वाला जो फंक्शन आपने चूज किया है ये एनालिटिक हर जगह है except at this particular point and also at this particular point. हालांकि इस पर्टिकुलर पॉइंट का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, इस पर्टिकुलर पॉइंट का सिग्निफिकेंस है। तो अब क्या करना है, तो यहां से हम कॉची इंटीग्रल थ्योरम तो जीरो होगा नहीं, क्योंकि आपको पता है कि ये हर जगह तो एनालिटिक नहीं है, तो इसको तो हम जीरो नहीं लिख सकते। सिंगुलर पॉइंट मिल चुका है तो कौन से फॉर्मूले पे जाना है, इस वाले फॉर्मूले पे आना है। अब चैलेंज ये है कि इसको हम लोग कैसे यूज करेंगे। जो भी सिंगुलर पॉइंट मिले ना बउआ, उसी को आप डिनोमिनेटर में रखिए, बाकी सब कुछ झोला में पैक करना है, एफ ऑफ जेड में कन्वर्ट करना है। क्या बोल दिया, सुन लो, इसको देखो गौर से। Integration C e to the power of z by z minus one z plus three का होल स्क्वायर डी जेड। इसको करना है मॉडिफाई, क्योंकि हमको इसको कन्वर्ट करना है इस फॉर्मेट में, क्योंकि आप इसी फॉर्मूला को लगा सकते हो। एफ ऑफ जेड बाय नीचे में सिर्फ जेड माइनस ए ही होना चाहिए और कुछ नहीं।
तो आपको दिख रहा है यहाँ पे कि ये जो सिंगुलर पॉइंट है बस ये है z माइनस ए वन है, तो आपको बस z माइनस वन को रखना है डिनोमिनेटर में, जो कुछ भी बच जाए दुनिया में सबको झोला में करना है पैक, फेंक देना है ऊपर। जैसे होता है ना सामान कुछ कचरा वगैरह रहता है या फिर, अ, छज्जा होता है ना घर का, तो क्या करते हैं जो जनरली हम लोग यूज करते हैं वो करते हैं, और जो नहीं करते हैं उसको झोला में पैक करते हैं, ऊपर फेंक देते हैं। तो ये छज्जा रहा आपका घर का, अरे रहता है ना, अमीर घर से हो गए तो नहीं पता होगा, <laughs> लोअर मिडिल क्लास फैमिली से हो गए तो घर में छज्जा रहता है, यहाँ पे रखा हुआ है तो कार्टून्स वगैरह रखे हुए हैं। तो, तो ये जो चीज है इसको आप ये फेंक दोगे ऊपर, तो इसको कैसे मॉडिफाई करें, लिखो इंटीग्रेशन सी, नीचे में रखना है हमको सिर्फ जेड माइनस वन, तो लिख दिया जेड माइनस वन, और इसको ऊपर उठा, इसको जब ऊपर उठाओगे तो क्या करोगे, इसको ऐसे लिख सकते हो ना, e to the power of z by z plus three का होल स्क्वायर। कोई फर्क पड़ेगा, एक ही फंक्शन है, इसको नीचे लाओ तो एक ही चीज है, कोई दिक्कत ही नहीं है। बात आ गई समझ में? तो ये वाला हो गया, छज्जा पे फेंका। अब क्या करना है, अब मुझे फोन उठाना है, सॉरी फॉर द इंटरप्शन, <clears throat> क्योंकि फोन ऑफ अभी नहीं कर सकते ना, इंपॉर्टेंट कॉल्स रहते हैं तो मिस हो जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो ये f of z by z minus a, यहाँ पे आप देख लीजिए e to the power of z by z plus three का होल स्क्वायर कर दिया है फॉर्मेट में चेंज। अब देख लीजिए यहाँ पे आप कंपेयर करेंगे तो ऊपर वाला जो पोर्शन ये बन जाएगा आपका एफ ऑफ जेड। देखो गौर से, गौर से देखिए इस शख्स को, ये कन्वर्ट हो चुका है आपका एफ ऑफ जेड में। बस ये क्या बताता है, ये और कुछ नहीं, ये फॉर्मूला आपका बन जाएगा two pi I times f of a. A क्या है यहाँ पे, ए है वन, तो बस करना है एफ ऑफ वन। तो आपको दिख जा रहा है एफ ऑफ जेड और कुछ नहीं, ये है e to the power of z by z plus three का होल स्क्वायर। तो एफ ऑफ वन क्या बोलोगे, एफ ऑफ वन बोलोगे e divided by z plus sorry one plus three का होल स्क्वायर, मतलब e to the power of तीन एक चार का स्क्वायर मतलब सोलह, e to the power of sixteen हो गया। तो यहां पे बैठा करके आप e to the power of sixteen डाल सकते हो, काट सकते हो, और ये बन जाएगा आपका पाई ई आई बाई एट। ये बन गया है आंसर। मजा आया? कॉन्सेप्ट यही चीज था कि आपको थोड़ा सा फॉर्मेटिंग करना होता है, जो भी सिंगुलर पॉइंट है उसको डिनोमिनेटर में रखना है, और जो भी सिंगुलर पॉइंट नहीं है वैसे वाले एक्सप्रेशन को झोला में करना है पैक, और छज्जा पे फेंक देना है। ये हो गया। दूसरा देखो, सेकेंड पार्ट है ये, इसमें भी वही करो। सबसे पहले तो ये बना लो mod of z plus pi is equal to 2। कैसे बनाएंगे ये, हमको दिख रहा है काफी साफ साफ कि इसको हम लिख सकते हैं z minus of minus pi, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं, कोई बात ही नहीं है, इज इक्वल टू 2। अब बोलोगे सर इसमें जो सेंटर है ना वो है आपका क्या, क्या है ये सेंटर, ये है माइनस पाई, और रेडियस जो है ना सर ये है आपका 2। इसको आपको पॉइंट में कन्वर्ट करना है तो आप क्या बोलोगे, ये और कुछ नहीं sir minus pi plus I time 0 है और ये और कुछ नहीं 2 प्लस आई टाइम 0 है। तो इसको आप लिख सकते हो क्या, इसको आप लिख सकते हो पॉइंट में माइनस पाई कॉमा 0 और इसको आप लिख सकते हो 2 कॉमा 0। दो पॉइंट मिल गए आपको। अब क्या करना है, ये वाला सर्कल आप बना लीजिए, जहां पे सेंटर कहाँ होगा, सेंटर पॉइंट आपको दिख रहा है माइनस पाई कॉमा 0, तो माइनस पाई, अ, कॉमा 0, ठीक है चलो ये तो ओरिजिन पे नहीं बनेगा, माइनस पाई कॉमा 0 कहीं यहाँ पे बनेगा, इधर गौर फरमाते हैं। तो सेंटर बन गया है माइनस पाई कॉमा 0 का और रेडियस है आपका 2 यूनिट्स का, तो ये आपका 2 यूनिट्स का आपका ये है। अब सवाल उठता है कि इसका सिंगुलर पॉइंट क्या होगा। सिंगुलर पॉइंट आपको खोज करके निकालना है e to the power of z minus one is equal to 0, e to the power of z minus one is equal to 0। कैसे सॉल्व करेंगे, e to the power of z is equal to 1, दोनों side L N L N ले लो तो ये हो जाएगा z L N E is equal to L N 1, ये होता है 1 और ये होता है 0, तो z is equal to 0 मतलब 0 प्लस 0 इंटू आई, या फिर 0 कॉमा 0 बोल सकते हो। ये क्या बन जाएगा आपका जो सिंगुलर पॉइंट है वो तो अंदर है गया, सॉरी ये तो बाहर हो गया। आपका जो रीजन डिफाइंड था वो आपका तो बाहर में है, तो ये तो हर जगह आपका एनालिटिक है, ये तो हर जगह एनालिटिक है। अगर आपका फंक्शन हर जगह एनालिटिक हो ओवर द कर्व सी या फिर अंदर में, तो आप क्या बोल सकते हो, इसका इंटीग्रेशन करोगे 0 तो इसका डायरेक्ट आंसर आ जाएगा क्या, ये बन जाएगा 0। ठीक है, तो उसमें कुछ सोचना ही नहीं है। थर्ड क्वेश्चन देखो, थर्ड क्वेश्चन है आपके पास ये, इसका सबसे पहले सिंगुलर पॉइंट निकाल लेते हैं। हम्म, ओ इसका तो सी दिया नहीं, रुके मैं मिस कर दिया हूं इसको, मेरे को सी देखने दीजिए। हम्म, सी छूट गया यहाँ पे। C is mod z is equal to 2, C is mod z is equal to 2। चलो इसके लिए बनाते हैं। सबसे पहले आप सी बना लीजिए, तो सी बनाएँगे mod z is equal to two, मतलब ये वाला एक सर्कल बना लिया। ओके, अब आपको सिंगुलर पॉइंट निकालने, डिनोमिनेटर को कर दो इक्वल जीरो, तो z into z square plus sixteen is equal to zero लिख सकते हो। तो इसको आप क्या कर सकते हो, इसको हम तो ऐसे भी लिख सकते हैं z प्लस फोर आई और z minus four I is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता चला z is equal to zero, z is equal to four I और z is equal to minus four I, ठीक है। तो जीरो कॉमा जीरो हो गया, ये हो गया आपका जीरो कॉमा फोर और ये हो गया जीरो कॉमा माइनस फोर। ये तीन पॉइंट्स मिल गए आपको, सिंगुलर पॉइंट्स हैं। तो ये तो मिल गया आपको टू कॉमा जीरो, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये है आपका जीरो कॉमा टू और ये है आपका माइनस टू कॉमा जीरो, ये है आपका zero comma minus two, zero comma minus two, ठीक है। तो zero comma four, zero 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 four और जीरो माइनस फोर ये कर दिया। तो क्या कर दिए, जीरो कॉमा फोर ऊपर चलाएगा कहीं पे, जीरो कॉमा माइनस फोर बाहर चलाएगा कहीं पे, और अंदर में तो रह गया जीरो कॉमा जीरो। तो इसका मतलब ये है कि ये दोनों से तो कोई फर्क ही नहीं पड़ा, अंदर में आपका एनालिटिक पॉइंट है, तो बस इसको आपको गौर करना है। जो भी अंदर वाला जो एनालिटिक पॉइंट है, जहां पे सिंगुलैरिटी हो, सॉरी एनालिटिक पॉइंट नहीं मतलब सिंगुलर पॉइंट है, जहां पे आपका सिंगुलर पॉइंट हो उसको रखना है नीचे, बाकी सबको झोला में पैक कर देना है, फेंक देना है ऊपर। तो यहाँ पे इस वाले टर्म में आपको जीरो कॉमा जीरो आपको सिंगुलर पॉइंट है, तो इस वाले एक्सप्रेशन को क्या करेंगे हम, इसको लिखेंगे ये, और जेड स्क्वायर प्लस सिक्सटीन को ऊपर फेंक देंगे और नीचे में रखेंगे सिर्फ जेड। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमको पता है कि जेड, अ, जो है ये सिंगुलर पॉइंट देगा, तो यहाँ पे जेड माइनस जीरो ही लिख सकते हैं ना। ये लिख दिया सी और ये कर दिया डी जेड। इसको कंपेयर करोगे तो ये वाला पोर्शन बन जाएगा आपका क्या, एफ ऑफ जेड। अरे इसका आंसर क्या होता है, इसका यही होता है two pi I, two pi I into f of a, a मतलब जीरो, तो एफ ऑफ जीरो। अब यहाँ एफ ऑफ जीरो निकालना है तो एफ ऑफ जेड क्या निकला, एफ ऑफ जेड मतलब ये, तो आप लिखोगे cos z divided by Z square plus sixteen हो गया, और एफ ऑफ जीरो कर दिया तो कॉस जीरो हो गया वन, और जीरो प्लस ये तो वन बाय सिक्सटीन हो गया। तो यहाँ पे इसको आओगे तो two pi I into one by sixteen होगा और दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, तो ये बन जाएगा pi I by eight. I hope काफी अच्छी तरह से आपको ये समझ में आएगा। ये क्वेश्चन मैं नहीं बनाऊंगा, ये रहा आपका कमेंट क्वेश्चन, आपको कमेंट सेक्शन में इसको सॉल्व करना है, आंसर डालना है और अपने पीयर से जो जो सॉल्व करेंगे उससे आपको मैच कर देना है। ये आपके लिए होमवर्क है। I hope काफी अच्छी तरह से आज का लेक्चर समझ में आया होगा। यही प्रैक्टिस सेशन मैंने रखा था जानबूझ करके ताकि आपको हैंडी बन जाए कि ये वाला फॉर्मूला, ये फॉर्मूला कैसे यूज करते हैं और एक अलग लेवल का आपको कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाए। इसी तरह से हम लोग कोर्सेज कंप्लीट होने के बाद जैसे बोर्ड आ जाएगा हमारा तो प्रैक्टिस ही प्रैक्टिस करेंगे, टेंशन ही नहीं है, इसलिए तो कर रहे हैं। कैंपेन प्लीज ऑन रखिए, पैसे घट रहे हैं, अगर <laughs> इस बार नहीं ले पाए तो नहीं ले पाएंगे फिर, क्योंकि आपको पता है कि कोविड केसेस इतने सारे बढ़ते चले जा रहे हैं, कुछ आगे चल करके अनहोनी वैसी अगर हो गई तो फिर से ये सब चीज प्रॉब्लम हो जाएगा। तो इसलिए अभी आ रहा है, ऑर्डर दे दिया है हमने, आ रहा है तो लग जाने दीजिए, भरपूर लॉकडाउन का फायदा आप उठाइए, पढ़ते रहिए और हम पढ़ाते रहेंगे। तो प्लीज डेढ़ लाख रुपए अरेंज करने जरूरी हैं, प्लीज कैंपेन के और करिए। और मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।